कभी भी मुझे घर के किसी काम के लिए उन्होंने नहीं बोला, कुछ अननेसेसरी दबाव नहीं डाला। एंड आई थिंक कि जो मेरा सक्सेस है वो मेरे मेरा कम है, उनका ज़्यादा है। हर एक चीज़ है ना हमारे सोसाइटी में, उसके पीछे कहीं ना कहीं गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन है। अगर आप गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन की सर्विस डिलीवरी को थोड़ा अच्छा करेंगे तो आप काफ़ी हद तक सुधार ला सकते हैं। जो दूसरा अटेम्प्ट था उसमें मेरे 105 अंक थे जीएस वन में, लेकिन जो सी सैट है वो मेरा एक नंबर से रह गया क्योंकि मुझे लगा कि सी सैट एग्जाम हॉल में जाके कर लेंगे। अच्छा, मुझे लगता है कि एक बार वो बुकलेट भी आप रेफर कर सकते हैं, but the best source would be past year question papers. जो फाइनल नोट है वो तो बार बार रिफाइन करके प्रीलिम्स और मेंस के बीच में ही बनेगा, तो ये मत सोचे कि मैं पहले ही बार में सिर्फ दो पेज का नोट बनाऊंगा, वो नहीं होता। जिनकी भी आंसर राइटिंग की स्किल थोड़ी ठीक ठाक है वो कृपया डेली आंसर वाला काम शुरू से ना करें, पहले पाँच छः महीना आप दें, अपना कुछ सिलेबस कंप्लीट करें। देखिए, ड्रीम्स डू कम ट्रू, सपने सच होते हैं और एग्जीक्यूशन इस एग्जाम का क्रक्स है। तो strategy सबकी सेम है, मैंने कुछ भी अलग नहीं किया जो बाकी लोगों ने नहीं किया होगा, लेकिन मैंने रोज़ किया आठ घंटे दस घंटे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक और इंस्पायरिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज हमारे साथ डॉक्टर Anshu Priya मैम है। डॉक्टर Anshu Priya मैम का यूपीएससी 2021 में सिक्सटीन रैंक है। मैम पहले डॉक्टर थी लेकिन अब IAS बन गई हैं। तो मैम से जानेंगे कि मैम की जर्नी क्या था, मोटिवेशन क्या था और सबसे बड़ी बात मैम का थर्ड अटैम्प्ट था, इसके पहले तो दो अटैम्प्ट्स में मैम का प्रीलिम्स भी क्लियर नहीं हुआ था। तो मैम सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेसन्स, ब्रीफली अपने बारे में
थैंक यू सो मच. मेरा नाम डॉक्टर Anshu Priya है। जो मेरी प्रारंभिक शिक्षा है वो मुंगेर के नॉटरडेम अकेडमी से हुई है। uh, उसके बाद मैंने बारहवीं का जो एग्ज़ाम है वो दरभंगा से दिया है। uh, उसके बाद मैंने पीएमटी का एग्ज़ाम दिया, एम्स पटना में दाखिला लिया, एमबीबीएस मैंने वहीं से कंप्लीट किया। uh, उसके पश्चात मैंने एज ए रेसिडेंट डॉक्टर काम किया और तब uh, जब मैं दोनों चीज़ों को यूपीएससी और अपने काम को साथ करने की प्रयास का की कोशिश कर रही थी, बट जब मुझे लगा कि कोई एक चीज़ पे फोकस करना इम्पोर्टेंट है, तो मैंने फुल फ्लेजेड अच्छे से ये अटेम्प्ट दिया और इसमें मेरी सोलहवीं रैंक है।
बताएं। मैम फैमिली बैकग्राउंड की बात करिए तो फैमिली बैकग्राउंड कैसा रहा है और उसमें किस तरीके का पढ़ाई का माहौल रहा है जिससे आप मोटिवेट कहीं ना कहीं हुई होंगी?
आ, तो मैं शिक्षक परिवार से आती हूँ। मेरे दादाजी दादी जी दोनों ही शिक्षक थे, बाद में वो प्रधानाध्यापक बने और मेरे दादाजी प्रधानाध्यापक रिटायर्ड हैं, मेरे फादर अभी प्रिंसिपल हैं मुंगेर में ही। एंड उसके अलावा मेरी माँ होम मेकर है, वो भी टीचिंग लाइन में जा सकती थी, बट चूँकि हम हमारा जो परिवार था वो संयुक्त था तो उन्होंने एक सेक्रीफाइस ही किया और शी डिसाइडेड कि घर के ही लोगों की देखभाल करनी है और बहुत सहयोग मिला है। चूँकि पढ़ने लिखने का माहौल शुरू से ही था तो मुझे बहुत प्रोत्साहन भी मिला कि तुम पढ़ाई करो। आ, कभी भी मुझे घर के किसी काम के लिए उन्होंने नहीं बोला, कुछ अननेसेसरी दबाव नहीं डाला। एंड आई थिंक कि जो मेरा सक्सेस है वो मेरे मेरा कम है, उनका ज़्यादा है।
मैम, आपके बारे में मैं गूगल कर रहा था कि मतलब आपके बारे में थोड़ा सा मैं पढ़ सकूं, जान सकूं, तो उसमें मैं ये पढ़ रहा था कि आपको एक मोटिवेशन मिला था, एक स्टोरी थी क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर महिला को हुआ था, तो उससे आपने मतलब मोटिवेशन आपको मिला था, उससे बहुत ज़्यादा आप इंस्पायर्ड हुई थी। तो वो एक्सीडेंट क्या था, थोड़ा सा आप उसे बताएं।
आ, तो ये इंसिडेंट था मेरे फोर्थ ईयर के रूरल पोस्टिंग का, यानी कि आप प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में जब जाते हैं आ, तो वहाँ पे मैं एक महिला से मिली, उसे बिल्कुल लास्ट स्टेज का ब्रेस्ट कैंसर था, लेकिन उसे नहीं पता था कि वो कैंसर है। जब हमने पूछा कि आप क्यों नहीं गए, तो उन्होंने हमें बताया कि हमें तो लगा कि कुछ ऐसे ही है, आयुर्वेद जो भी वो बाकी सिस्टम्स की दवाई खा रही थी, but she was not able to recover. तो हम लोग जब उसे अपने हॉस्पिटल में लेके आए तो हमें पता चला कि बिल्कुल लास्ट स्टेज का कैंसर है और हम बचा नहीं पाए उसे। आ, उस दौरान मुझे ऐसा लगा कि अगर कोई एक इनिशिएटिव होता हमारे कम्युनिटी लेवल पे, जहां हम सिर्फ स्क्रीन कर पाते कि इस महिला को ब्रेस्ट कैंसर है या नहीं है, या किसी ने जाके बस बता ही दिया होता आज से दो महीना पहले कि आपको ब्रेस्ट कैंसर है, आप हॉस्पिटल चले जाओ, तो शायद हम बचा सकते थे, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर की जो ट्रीटमेंट है वो बहुत एडवांस हो चुकी है मेडिकल साइंस में। बट वो हम नहीं कर पाए थे। तो मुझे उस इंसिडेंस के बाद ये लगा कि आ, जो हर एक चीज़ है ना हमारे सोसाइटी में, उसके पीछे कहीं ना कहीं गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन है। अगर आप गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन की सर्विस डिलीवरी को थोड़ा अच्छा करेंगे तो आप काफ़ी हद तक सुधार ला सकते हैं। एंड that is why वो एक इंसिडेंट था जिसके बाद मेरा एक रुख हुआ कि सिविल सेवा की तैयारी करनी चाहिए।
मैम, जब उन्हें आज जब आपने स्टार्ट किया यूपीएससी की प्रिपरेशन, तो आपके प्राइमरी जो रिसोर्सेज थे वो क्या रहे थे?
जो मेरे प्राइमरी रिसोर्सेज थे वो तो बिल्कुल जो सब लोगों के होते हैं, स्टैंडर्ड बुक्स, हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम, आर एस शर्मा, पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत, इकोनॉमी के लिए रमेश सिंह या फिर जो श्री राम IAS की बुक है, ज्योग्राफी के लिए मैंने P M F I S की किताब रेफ़र किया था, एनवायरनमेंट के लिए P M F I S, and इन सब चीज़ों के साथ आप न्यूज़पेपर और करंट अफेयर्स को ऐड कर लीजिए और एन सी आर टीज़। तो प्राइम जो प्रीलिम्स के सोर्सेज थे वो मेरे यही थे। और एक करंट अफेयर्स का मैगजीन विजन IAS का मैं फॉलो करती थी, उसके अलावा न्यूज़पेपर्स को मैं रेगुलरली पढ़ा करती थी।
मैम, आपका दो बार प्रीलिम्स भी क्रैक नहीं हुआ था, तो मैं आपसे तीन ऐसी गलतियां पूछना चाहूँगा कि तीन आपने क्या ऐसे मिस्टेक्स बाउंडर किया था आपने, उसमें आप क्रैक नहीं कर पाई थी प्रीलिम्स?
जो पहला प्रीलिम्स था वो तो कॉलेज के ही बाद था, बिल्कुल, तो साथ में ही था। उस समय तो मैं नहीं लगता कि प्रिपेयर्ड थी। अ, मैंने इनफैक्ट सोचा भी कि वो ना दूं, लेकिन चूंकि फॉर्म भर दिया था तो मैंने जाके दे दिया। तो उस अटेम्प्ट को तो मैं नहीं एनालाइज कर सकती क्योंकि उसमें तो वैसे भी नहीं होना था, मेंस नहीं होना था, प्रीलिम्स अगर हो भी जाता। जो दूसरा अटेम्प्ट था उसमें मेरे 105 अंक थे जी एस वन में, लेकिन जो सी सैट है वो मेरा एक नंबर से रह गया क्योंकि मुझे लगा कि सी सैट एग्जाम हॉल में जाके कर लेंगे। तो I think G S के कारण मुझे कभी परेशानी नहीं हुई है। एक बार जो प्रीलिम्स रुका है प्रॉपर वे में वो सी सैट के कारण रहा था।
मैम, यूपीएससी का सिलेबस इतना वास्ट है कि उसको मतलब कहा यह जाता है कि उसको डिकोड करने वाले एक मतलब सिस्टम होता है कि उसको छोटे छोटे मतलब सब टॉपिक हम कैसे उसको करें, तो इतने बड़े वास्ट सिलेबस को कैसे उसको मतलब ईजी बनाया जाए?
अ, उसको आप एक काम करें कि हर एक सिलेबस के टॉपिक को लें और पास्ट ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं अ, उसको आप मिलाएं कि उस टॉपिक से क्या क्वेश्चंस आए हैं। आपको खुद ही पता चलेगा कि उस टॉपिक के अंदर सब टॉपिक्स क्या-क्या हैं। अ, उसके अलावा जीएस स्कोर की एक बुकलेट आती है छोटी सी, माइक्रो लिस्टिंग ऑफ टॉपिक्स। तो आपने जो क्वेश्चन पूछा मुझे लगता है कि एक बार वो बुकलेट भी आप रेफर कर सकते हैं, but the best source would be past year question papers. जब उनको देखेंगे ना आप तो खुद ही पता चलेगा कि डिजास्टर मैनेजमेंट में क्या सबसे इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफी में क्या इंपॉर्टेंट है, और बिल्कुल उसी के हिसाब से आप अपनी तैयारी को फाइन ट्यून करें।
मैम, बहुत सारे टॉपर सजेस्ट करते हैं कि एनसीईआरटी की बहुत इंपॉर्टेंस भूमिका होती है, आपका इस बारे में क्या राय है?
जी बिल्कुल, एनसीईआरटीज इंपॉर्टेंट हैं। एनसीईआरटीज आपके बेसिक कंसेप्ट्स को क्लियर करने में इंपॉर्टेंट हैं। अ, ऐसा नहीं है कि हर क्वेश्चन एनसीईआरटी से आएगा, लेकिन अगर आप एनसीईआरटीज को कवर करते हैं तो आपका एक बेसिक क्लियर होगा, अ, उनके लैंग्वेज काफ़ी ल्यूसिड, काफ़ी क्लियर होती है। अ, तो मेरे हिसाब से इलेवन ट्वेल्थ की तो स-, जो एनसीईआरटीज हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी आपको पूरी पढ़नी चाहिए। सिक्स टू टेंथ में भी कम से कम हिस्ट्री और ज्योग्राफी, हिस्ट्री और अ, जी हिस्ट्री तो पूरी पढ़नी है आपको सिक्स टू टेंथ भी। ज्योग्राफी भी अगर आप चाहें तो नाइन्थ और टेंथ की एक बार देख सकते हैं, but N C R Ts I think आपको पढ़नी चाहिए। notes वगैरह मत बनाइए एन सी ई आर टी की, एन सी ई आर टी इतनी प्रिसाइज है, वो खुद ही एज अ नोट है, अ, तो आप एन सी ई आर टी के मटेरियल को एन सी ई आर टी से ही दोबारा रेफर करें। लेकिन मैं हर प्रीलिम्स के पहले तो एन सी ई आर टी एक बार अपना रिवाइज करके जाती थी, तो I think they are important.
Ma'am, जैसे आपने notes का नाम लिया, तो notes बनाना कब आइडियल होता है? जैसे कोई भी स्टैंडर्ड बुक्स हम रीड करते हैं तो कितने रीडिंग के बाद notes में उसे कन्वर्ट करा जाए और notes बनाने के लिए प्रोसेस क्या होना चाहिए?
अ, देखिए, notes जो है आप कम से कम दो रीडिंग के बाद ही बनाएं। अ, दो रीडिंग आपने कर लिया और आपने पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को देख लिया, आपको ये आइडिया लगा कि उस चीज़ में क्या पूछते हैं, अ, उसके बाद you should make notes. Notes पहली बार में ना बनाएं। जब पहला नोट बनाएंगे दो रीडिंग के बाद तो वो, अ, पाँच या दस पेज में होगा। अ, जो फाइनल नोट है वो तो बार बार रिफाइन करके प्रीलिम्स और मेंस के बीच में ही बनेगा। तो ये मत सोचिए कि मैं पहले ही बार में सिर्फ दो पेज का नोट बनाऊंगा, वो नहीं होता। पहले दस पेज के notes बनेंगे, दस पेज फिर बाद में पाँच होगा, फिर पाँच बा-, बाद में तीन होगा और अंततः वो आधा आधा पेज का रह जाएगा। तो notes को ऐसे ही बनाएं। आ, सही समय मैंने आपको बता दिया कि किसी भी टॉपिक को बिना दो बार पढ़े हुए, बिना उसके पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज करे हुए आपको notes नहीं बनाना। आ, लेकिन नोट बनाना इंपॉर्टेंट है, आ, है ना। ये मुझे लगता है खासकर मेंस के लिए, प्रीलिम्स के लिए ना बनाए तो चलेगा, बट मेंस के सिलेबस के हर एक टॉपिक पे आपके पास अंत में यानी कि प्रीलिम्स और मेंस के बीच में एक या दो पेज का नोट होना चाहिए, अ, तो उस पर फोकस ज़रूर करना चाहिए।
मैम मेंस के प्रीलिम्स की प्रिपरेशन इंटीग्रेटेड वे में करनी चाहिए या फिर उसको बारी बारी करना चाहिए?
नहीं नहीं, बिल्कुल, this is integrated preparation prelims and mains. और जो मेंस की तैयारी है वो पहले करें, अ, पहले करेंगे। प्रीलिम्स कोई अलग से एग्ज़ाम नहीं है, ये मैं बहुत बार बताती हूँ। इनफैक्ट प्रीलिम्स बहुत अनप्रेडिक्टेबल है, बट अलग से एग्ज़ाम नहीं है, प्रीलिम्स मेंस का ही सबसेट है। तो मेंस की तैयारी करें। अल्टीमेटली अगर आपने प्रीलिम्स कर भी लिया, मेंस नहीं तैयार है तो क्या कर लेंगे आप, आपका अटेम्प्ट वेस्ट होगा ना। एग्जाम में हर चीज़ तो मेंस से होना है। आ, तो मेंस की तैयारी करें। प्रीलिम्स के तीन महीना पहले प्रीलिम्स के लिए बिल्कुल ओरिएंट हो जाएं। Test papers, past year question papers और बेसिक स्टफ जो फैक्चुअल चीज़ें हैं उनको आप बार बार रिवाइज करें।
दोस्तों, घर बैठे आपको यूपीएससी पीसीएस की ऑल Materials चाहिए, like all standard books, all notes like Drishti, Vision, Vajiram, ETC, NCERT books, old new NCERT, mix NCERT, तो दिल्ली के आप राजेश बुक स्टोर से मंगा सकते हैं दिए हुए नंबर पर कॉल करके। Thank you. मैं मेंस की बात करी जाए तो मेंस में जो आंसर राइटिंग स्किल होता है उसको दिन पर दिन मैम डेवलप करना होता है। स्टार्टिंग के समय में स्पेंड नहीं कर पाते हैं, आप भी जब कर रही होंगे तो स्टार्टिंग के टाइम में थोड़ा डिफिकल्ट होता होगा, मतलब अच्छा लिखना कॉपी को, तो उस पर आपने कैसे वर्क किया?
अ, जो आंसर राइटिंग की स्किल थी वो मेरी पहले से थोड़ी अच्छी थी, अ, मैं ठीक ठाक लिख लेती थी, तो इसीलिए मुझे ज़्यादा परेशानी नहीं हुई। जिन लोगों की आंसर राइटिंग की स्किल, अ, बहुत अच्छी नहीं है, अ, उनके लिए मैं ये कहूँगी कि आप जो है, अ, शुरुआत के दिनों से ही एक दो करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस लिख सकते हैं। लेकिन ऐसे, अ, जिनकी भी आंसर राइटिंग की स्किल थोड़ी ठीक ठाक है वो कृपया डेली आंसर वाला काम शुरू से ना करें। पहले पाँच छः महीना आप दें, अपना कुछ सिलेबस कंप्लीट करें और सिलेबस कंप्लीट करने के बाद आंसर्स लिखें। जैसे कि अगर मैंने एक डेढ़ महीना पॉलिटी पढ़ा तो एक डेढ़ महीना मैं पॉलिटी अच्छे से पढ़ के ही डेढ़ महीना के एंड में उसका टेस्ट जाके दूंगी। अ, तो वो बहुत अच्छी strategy है। बट बिना जाने, बिना टॉपिक को समझे, बिना, अ, सिलेबस कवर किए टेस्ट लिखने का तो ज़्यादा फ़ायदा नहीं है।
एक अच्छा आंसर राइटिंग लिखने का मैम फॉर्मेट क्या होना चाहिए आंसर कॉपी?
अ, वो इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन ही होता है। आप इंट्रोडक्शन नहीं नहीं बिल्कुल ब-, आप बुलेट में लिखिए।
बुलेट या फिर पॉइंट या
बुलेट और पैराग्राफ का बेसिकली कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। मोस्टली जो आंसर्स हैं आपके वो बुलेट में रहेंगे। अ, इंट्रोडक्शन लिखिए, अ, उसके बाद जो है आप एक बॉडी डालिए, बॉडी में एग्जाम्पल्स और जितने आप डायमेंशंस कवर कर सकते हैं वो डालिए और लास्ट में कंक्लूजन लिखिए। अ, कंक्लूजन होपफुल और ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए, अ, पेसिमिस्टिक या फिर नकारात्मक कंक्लूजन ना लिखें। इंट्रोडक्शन जो है वो आप डेटा, कोई फिगर, डेफिनेशन से स्टार्ट कर सकते हैं। और आंसर राइटिंग पे तो एक बहुत ही विस्तृत से अलग से चर्चा हो सकती है, समराइज करते हुए मैं यही कहना चाहूँगी।
मैम यूपीएससी एक मतलब कि कैंडिडेट से क्या चाहता है, जैसे कि आप सिलेक्ट हो गई, आप अपने अंदर वो चीज़ें देख रही होंगी हमारे अंदर ये क्वालिटी है जो बिल्ड हुई है, जो कि यूपीएससी आपको सिलेक्ट किया और इतने अच्छे रैंक आपको दिया यूपीएससी ने, तो ओवरऑल क्या डिमांड करता है कैंडिडेट से, एस्पिरेंट से, उसके अंदर क्या चीज़ें होनी चाहिए?
वही डिमांड होता है बिल्कुल कि आपका एप्टीट्यूड और एटीट्यूड जो है वो एग्ज़ाम से मैच होना चाहिए। और दूसरी बात है कि आपके अंदर मेंटल टफनेस, मेंटल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, अ, कि आप विषम परिस्थितियों में भी अपने आप को कैसे संभाल के रखते हैं और आप टूटते नहीं हैं, आप you don't succumb to pressure. और तीसरी चीज़ रेजिलियंस, यानी कि जितनी बार गिरे उतनी बार उठें, वो चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आई थिंक ये तीन चार चीज़ों का कॉम्बिनेशन है ये एग्ज़ाम।
मैम, यूपीएससी में ये भी कहा जाता है कि यूपीएससी का full form the Union Public Service Commission नहीं होता, it's also unique pursuit of spoil the career and also unpredictable public service commission. Plan B की बात होती है कि एस्पिरेंट लाइफ मूवी आई थी, शायद आपने देखा होगा सीरीज। तो प्लान बी के बारे में आपका क्या कंसेप्ट है? सिर्फ एस्पिरेंट जो है सिर्फ इसी पे डिपेंड रहे, जैसे आपकी doctor थी, यहाँ नहीं होता तो वहाँ आप सर्व करती, वहाँ मतलब आपकी लाइफ सेटल थी कहीं ना कहीं। तो प्लान बी के बारे में क्या ख्याल है आपका, क्या एस्पिरेंट को आप सजेस्ट करना चाहोगे?
हाँ, तो प्लान भी देखिए इम्पोर्टेंट है, मुझे ऐसा लगता है कि इम्पोर्टेंट है। अ, अगर आपका पहले से ही मेरे जैसा कोई डिफ़ॉल्ट प्लान भी है तब तो कोई बात नहीं, लेकिन एटलीस्ट तीन अटेम्प्ट्स के बाद तो आपको कोई ना कोई alternate employment, alternate source of earning खोजनी चाहिए। बिल्कुल अ, ऐसा ना करें कि पूरा यूथ ही आप छः साल सात साल इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं। आप दीजिए, आपको जितना साल देना है, आपकी लाइफ है, आप दे सकते हैं, लेकिन साथ में आप कुछ कीजिए। अ, उससे आप भी साइकोलॉजिकली अच्छे रहेंगे, सपोर्टेड भी रहेंगे फाइनेंशियली। तो प्लान भी रखें, तीसरे अटेम्प्ट के बाद तो ज़रूर रखें।
मैम लास्ट सवाल आपसे पूछूंगा, जो भी एस्पिरेंट आपको सुन रहे हैं उनके लिए दो शब्द क्या कहना चाहूँगा, उनके लिए क्या मैसेज आप?
uh, मैं आपके सारे दर्शकों को I would like to wish them all the very best. देखिए, ड्रीम्स डू कम ट्रू, सपने सच होते हैं। uh, बस वो कहते हैं ना, एक बहुत ही फेमस सी शायरी है कि कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। तो आप पत्थर को उछालना सीखिए अपने बिल्कुल परसीवरेंस से, वो सुराख खुद होगा। और आप बिल्कुल, आप हमारे वीडियोस देखते हैं, बहुत टॉपर्स के भी देखे होंगे, लेकिन वीडियोस देखने के बाद आप अपनी strategy खुद बनाएं, सिर्फ वीडियोस देखने में ना रह जाएं, और उसको जाके जो भी कंटेंट आपके पास आता है उसको इम्प्लीमेंट करें। और एग्जीक्यूशन इस एग्ज़ाम का क्रक्स है। तो strategy सबकी सेम है, मैंने कुछ भी अलग नहीं किया जो बाकी लोगों ने नहीं किया होगा, लेकिन मैंने रोज़ किया, आठ घंटे दस घंटे रोज़ किया, बिना रुके हुए किया। तो perseverance and resilience is the key. किसी के दबाव में इस एग्ज़ाम को ना दें। मैंने अभी काफ़ी लोगों को देखा है जो सिर्फ इसलिए इसकी तैयारी करना चाहते हैं मेरे होम टाउन से क्योंकि मैं IAS बन गई। अब ये तो बिल्कुल अच्छा मोटिवेशन नहीं है ना, क्योंकि ये एग्ज़ाम आप, आप जब तक अपने ऊपर नहीं लेंगे तब तक आप नहीं कर सकते। तो उस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी आप जिस भी क्षेत्र में जाएंगे आप उसमें अच्छा करेंगे। ये एक फील्ड है बस, it is not the end of the life, end of the road. आप जो भी इंडेवर लें, I wish all of you all the very best and remember that dreams do come true.
Thank you so much doctor Anshu Priya ma'am कि आपने बहुत ही प्रोसेस हमें निकाला और जो भी एस्पिरेंट आपको सुन रहे हो उनको आपने मोटिवेट किया, अपनी जर्नी स्ट्रगल बताया आपने। ईश्वर से हम विश करते हैं कि आप जिस भी फील्ड में जा रहे हो, IAS बनने जा रहे हो, तो वहाँ पे जो आम जनमानस और निचले तबके के लोग और वंचित जो वर्ग हैं उनके लिए आप अच्छे नीति निर्माता और अच्छे भाग विधाता और अच्छे पदाधिकारी के तौर पर हम काम करोगे। आपको उज्जवल भविष्य कामना करता हूँ। Thank you so much ma'am.
Thank you.
तो दोस्तों मैम ने शेयर किया अपनी जर्नी। तो यदि आपको इस वीडियो को, यदि आपको इस ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल सपोर्ट चैनल सब्सक्राइब करना भूलें। Thank you ma'am.